हम लोग अपने सीखने की प्रक्रिया की शुरुवात करते हैं session on demand में जो आप लोगों ने सबसे ज़्यादा जिस वीडियो की demand की है जिस concept को आप लोग सीखने के लिए बहुत ललाहित रहे हैं वो है expiry special option buying expiry को option buying क्यों की जाती है कैसे की जाती है, reason क्या है ये सारी चीज़े हम लोग discuss करेंगे ठीक है और risk reward, इतना बड़ा risk reward की आपकी संभावना, आपकी सोच से अलग होगा ठीक है, इसलिए बाजार में जो एक line कही जाती है कि आप 100 दिन कवाएं और एक दिन कमाएं वो कही जाती है मातर expiry के लिए लेकिन expiry को संभवता ये लोग कर नहीं पाते हैं कहते तो हैं, कर नहीं पाते हैं कर क्यों नहीं पाते हैं, कारण नहीं पता है तरीका नहीं पता है कैसे करना है आज case station में हुआ है हमारे traders ने trades किये पूरा momentum नहीं capture किया जाता है लग बग 60-70% momentum capture किया जाता है और कितना risk reward मिलता है मैं आपको बता हूँ पांच पांच रुपए, चार चार रुपए तीन तीन रुपए के premium तीन तीन सो, दो दो सो बिख जाते हैं और आप अगर बोलेंगे तो आज का ही दिखा दूँगा आज के ही premiums तो पहले समझते हैं कि option buying कब की जाती आप लोगों का क्या है ना Monday to Friday सिर्फ option buying कर रहे हैं करना ही नहीं, क्यों नहीं करना है पहले ये देखना है और फिर कब करना है पहले ये देखना है एक एक करके हम लोग step by step एक के concept पे आएएगे ठीक है अगर हमारे बताईगी चीजों से आप relate कर पाते हैं जुड़ पाते हैं तो नीचे description में आपके पास telegram का link है वहाँ पर और videos के link आपको मिल जाएंगे वहाँ से जाकर आप और knowledge ले सकते हैं और चीजों को जाकर live market में जाकर test कीजे फिर आपको पता लगेगा कि ये जो learnings अब ले रहे हैं इसका power क्या है चलिए शुरुवात करते हैं option buying क्यों करना है unlimited profit के लिए option buyer को मात्र एक भरोसा दिया जा रहा है कि आप अगर buying करेंगे तो कितना भी profit कर सकते हैं ये बता कर option buying कराई जाती है ठीक है लेकिन ये कोई नहीं बताता है कि कब ऐसा होगा देखिए मैं आपको एक सच्चाई से राफ्ता कराऊ अभी बाजार लगबग लगबग अमोमन 45,000 ट्रेट कर रहा है ठीक है 45,000 के उपर के call options 45,100, 45,200 45,300, 45,400 ये सारे strike price है ठीक है अच्छा मान लेते हैं कि आपने एक trade execute example से समझेगा आपने एक trade execute किया और 45,200 का price buy कर लिया call option buy कर लिया और 45,200 का जो premium था जो value थी उस समय वो 500 रुपर trade कर रही थी आपने buy किया सर मैं बोलता हूँ अभी index यहां से 300 point का momentum देगा तो इसमें कितना आपको profit मिल सकता है मैं आपको बता हूँ कितना मिल सकता है max to max 100 points to 20 points 100 से 120 points आप कमा सकते हैं तो total जो आपने खरीदारी की उसका 40 से 50% हलाकि यह बहुत बड़ा मुनाफा है हमारे traders तो मात्र 1.5-2% ही कमाते हैं दिन का लेकिन consistency से यह option buyer आप लोग कभी पैसा नहीं बचा पाएंगे आज कमाईए कल गवा दीजे मैं बताता हूँ न option buying का end result क्या है loss है अगर आप समझके नहीं कर रहे हैं हमारे traders भी option buying करते हैं लेकिन उनके करने का तरीका अलग कब क्या खरीदना है उनको पता है ठीक है समझे क्यों ऐसा हो रहा है 120 रुपय कमाईगे मैं आपको बताओं यही 300 point का momentum आपको 40% नहीं 400% तक 500% तक return दे सकता है 400% का मतलब समझते है 200 का premium 1000 हो जाए यह दे सकता है यह potential लगता है यह तो मैं कम बता रहा हो हूँ बहुत कम है X में समझे गुने में कि कितने गुना पैसा हो सकता है तो 10 रुपय का premium 200, 200, 300, 300 बिक सकता है यह देखिए 30 गुना हो सकता है 40 गुना हो सकता है कैसे समझे एक मैं आपको सबसे बहतर थियोरी समझाता हूँ अगर यह बाजार जो 45,000 ट्रेट कर रहा है हर हाल में आकर 31 तारीक की जो expiry है यहीं आकर close कर दे 44,988 ही close कर दे 45,000 को ही close कर दे तो क्या होगा बताइए क्या होगा होगा यह कि उपर के सारे call option 45,000 के उपर के सारे 45,100, 45,200, 300, 400, 500 सारे 0 हो जाएंगे ठीक है और इसी तरीके से 45,000 के नीचे के सारे put option 0 हो जाएंगे 44,800, 44,500, 44,000 सारे 0 हो जाएंगे जो कि आज 25 तारीक थी expiry हो गई तो उपर के सारे call options उपर के सारे call options का मतलब है यहाँ पर option chain पर आईए 25 तारीक यहाँ पर दिख गई दिख गई ना तो देखिए 45,000, 0 हो गया 44,900, 0 हो गया call options है यह 45,200, 0 हो गया 45,300, 0 हो गया यहाँ पर देखिए 44,700 का यह put है 0,0,0,0,0,0,0,0 सारे 0 हो गया कुछ बचा रह गया नहीं कुछ भी नहीं रह गया तो मैंने कहा जहां बाजार expiry को close करता है उसके उपर के सभी call और नीचे के सभी put 0 हो जाते है तो यह पैसा कौन लेकर जाता है यह time की value होती है यह seller और hedge करने वारे हमारे जैसे trade जो आप loss करते हैं वही हमारा मुनाफायस है आप buyer हैं आप loss करते रही हैं हम लोग कमाते रहते हैं ट्रेडिंग एक wholesome game है एक कमाएगा तो एक कमाएगा अगर मैं कमाँगा तो आप कमाएगा लेकिन मेरी possibility है profit करने की हर बार hedging करूँगा तो तो हर बार कमाँगा तो कभी loss ही नहीं करूँगा तो आप हर बार loss करेंगे मतलब as a buyer है ना seller ये पैसा ले जाता है अच्छा अब मैं आपको दूसरी बात बताओ seller का सबसे बड़ा डर ही क्या है buyer के लिए opportunity है ध्यान रखिएगा इस बात को buyer तभी active हो जब seller का सबसे बड़ा डर काम कर रहा है seller का डर कब काम करेगा बताइगे seller क्या कमाता है seller कमाता है उपर के premium नीचे के premium अभी अगर बाजार 45,000 चला है तो 45,500 का call 44,500 का call ये सब seller sale करके बैठे है 44,500 का put, 44,400 का put 44,300 का put, उपर 45,600 का call 45,700 का call 46,000 का call, 46,200 का call आज हम लोगों ने 46,300 का call sale करके profit किया आप लोगों को position अपडेट किया गया नीचे telegram में जाकर देखिए 31 तारीका position था कल हम लोग लेकर गये थे 45,600, 45,800 पूरा 0 किया 46,500 लेकर गये पूरा 0 किया आपको update किया description में telegram का link है वहाँ पर सारी position अपडेट की तो ये हमारा profit है हम लोग अपनी position को कब exit करते है जब हमारे पास कमाने को कुछ नहीं रह जाता है जैसे अगर अभी देखा जाए तो 31 तारीक के expert ध्यान से सुनते जाए चीज़े मैं सारे points जाकर एक जगे जाकर connect कर दूँगा और सुनिएगा नहीं तो कोई फैदा नहीं है चीज़ों को सीखने का ठीक है अभी बाजार adjustment price 44866 ठीक है तो हमारे पास जो position है 46,000, 45,900, 46,000 ये सारे call option sale है नीचे से ये put option sale है ये 43,900, 44,000, 43,000 ये सारे put option sale तो ये value क्या है हम earn करेंगे अब देखिए ध्यान से सुनिएगा price जहां trade कर रहा है अगर आप गौर करें तो आपको एक चीज़ बहुत ध्यान से देखने को मिलेगी price कहीं नहीं गया ज़्यादा momentum index में है नहीं गर आप गौर करें तो कल की closing में 45,000 थी आज 44,600, 46,600 है 45,700 का premium कितना गिर गया 40% नीचे 44,300 का premium कितना गिर गया 40% बाजार वहीं का वहीं है ये put buyer और call buyer loss कर रहे हैं जो आप loss कर रहे हैं वो as a seller हम लोग earn कर रहे हैं हम लोग hedge कर रहे हैं तो हम लोग वहीं कमा रहे हैं हम लोग अपनी position को कब exit करते हैं हम लोग अपनी पोजिशन को तब exit करते हैं, यह 100-100 के premium, 200 के premium, जब 3-3-4-4 रुपए रह जाते हैं तब, तब sailor अपनी position से exit हो जाता है, sailor जब position को काटता है, तब position में गिरने के लिए, decay होने के लिए, कमाने के लिए, कुछ नहीं रह जाता, जीरो की तरफ बढ़ रहा होता है, expiry के दिन, दो बज़े के बाद, जैसे की आज, आज अगर आप देखें, तो एक समय पर, चौआलिस साथ सो, चौआलिस आठ सो, ठीक है, चौआलिस चैसो, ये premium कहां trade कर रहे थे, एक समय, दो बज़े के आसपास, अगर आज का example लेंगे भी, तो समझ आ जाएगा, ठीक है, तीन तीन रुपए, चार चार रुपए पर trade कर रहे थे, यहाँ पर एक effect काम करता है, जिसको technical में हम लोग कहते हैं, गामा effect, गामा effect को technical में, technical से समझेंगे तो, तो मुश्किल हो जाएगा, साधर भासा में समझते हैं, example के तोर, एक extract price उठाईए, पैंत आलिस हजार, ठीक है, साधर यहाँ पर दुबारा से ले लूँ, 45,000 का call, 31 तारीक का, ठीक है, 45,000 के call में, premium गिर कर बंद हुआ, कितना, 175 points, 26% value इसकी decay हो गई, decay हो गई ना, कल price कहीं और close किया था, आप देखेंगे, तो कल की closing इसकी कहीं और थी, देखें, यह कल की closing थी, यह आज की opening candle है, और price, 300 तक आया था, close किया है, 493 पर, ठीक है, तो इतना decay हो गई, और price में क्या momentum है, बताईए index में, कुछ ज़्यादा momentum नहीं, बहुत बड़ा कोई momentum नहीं, तो यह premium यहाँ decay हो गए, अच्छा, यह काम की बात नहीं, काम की बात क्या है बताईए, यह premium जब, अभी जो बात बताई, 300 पे trade कर रहा था, कब, जब index, 4.500 को trade कर रहा था, bank nifty, जब 4.500 को trade कर रहा था, तो 45,000 का call trade कर रहा था, 300 को, 300 से premium बढ़कर हो गया कितना, देखिए, ध्यान से सुनिएगा, यही ध्यान देना है, time to buy, option buying कब करनी, यह ध्यान आ जाएगा, समझ आ जाएगा, यह premium बढ़कर औस तन 500 हो गया, 300 का premium 500 हो गया, 2 गुना, 2X होता, तो 300 का premium 600 होना पड़ता, होना पड़ता ना, नहीं हुआ, कितना हो पाया, लगबग लगबग 80% का increment है, कब time देखिए यह, यह time है 3 बजे के पास का, 3 बजे से 3.5 तक premium में कितना gain हुआ, लगबग 80% का increment है, अब जब premium की value 300 थी, और index ने लगबग 400 point का momentum दिया, तो premium कितना बढ़ पाया, 200 point, 193 point अप्रोक्सिमा लीजे, तो लगबग 200 point, तो total value का कितना, 80%, लगबग लगबग, और वहीं, जो premium की expiry आज थी, 4400, 4400, यह 3 बजे जब अगर इनकी value को अगर आप देखें, 3 PR, अब भूलेंगे नहीं, 2 मिनिट के टाइम फ्रेम पर आजाओ, समझने में आसानी, ठीक है, यह देखें, क्या value trade कर रहा है, 2 रुपए, 75 पैसे, 3 रुपए, 30 पैसे, 5 रुपए, और इसी इतना ही momentum, देखें, बैंक निफ्टी तो जाज़ चल कर नहीं के, बैंक निफ्टी अगर आप देखें, तो वही momentum, 45 जार के call option के लिए हुआ है, जो की 31 तारीक की expiry है, और वही momentum, 4400 के call option के लिए हुआ है, जो की आज की current expiry, जब premium में, decay होने के लिए, 300 की value थी, 45,000 में, इस वज़य से, वो कितना बढ़ पाया, मात्र 80%, और जब premium में, decay होने के लिए, कुछ नहीं रह गया, मात्र 4 रुपए रह गया, अब सारे points समझ में आ गया ना, सारे points में ने connect कर दिया, जब premium में, decay होने के लिए, मात्र 4 रुपीज की value रह गयी, तब आप गौर करें, तो premium कितना बढ़ गया, bank nifty ने उतना ही momentum दिया, premium कितना बढ़ गया, 4 रुपए से 164, 4 रुपए से, हाई तो बहुत लग गया, 4 रुपए से 164 की closing, कितने percent हो गया, 4 का 40 होता है 10 गुना, ठीक है, और 40 का, 4 गुना होता है क्या, 160, तो 4 का 160 कितना होता है, 40 गुना, बात क्लियर हो रही है, 40x, एक premium इतने ही momentum में, 80% बढ़ा है, 2 गुना भी नहीं हो पाया, 2x भी 300 की value मात्र 500 हो पाई, और एक तरफ, वही 4 गुना का premium कितना हो गया, 40 गुना, ये कैसे संबभ हुआ, जब किसी भी strike price में, definition के तुरू समझे, जब किसी भी strike price में, premium में decay होने के लिए, गिरने के लिए कोई value नहीं रह जाएगी, तो बस उसमें सिर्फ क्या रह जाता है, एक upside रह जाता है, potential और downside, अब 2 रुपए का premium क्या ही हो सकता है, 0 हो सकता है, क्या हो सकता है 2 रुपए का premium, 0 ही तो हो सकता है, इसे ज़्यादा क्या होगा, लेकिन, बढ़ने के लिए, पूरा आसमान खुला है, तो जो unlimited profit की बात होती है, option buyer के लिए, वो expiry को 2 बजे के बाद की होती, 2 से 3 के बाद, 2-3 के बीच में कहीं position बनाई है, 3 बजे तक, और उसके बाद अगर momentum मिल गया, तो ये घटित होता है, बात clear हुई, ठीक है, आपको लगेगा इसी stack price, नहीं, आप 44 से सो देख लीजे, इसी को कहा जाता है, मैंने देखिए, अब technical की मैंने बात नहीं की, आपको सिर्फ premium को समझा दिया, क्या समझा दिया, मातर premium को समझा दिया, एक second रूखिए, 31 तारीक का इट कर दिया लग रहा है ने, आज की expiry, आज की expiry का call, देखिए, समझिये चीज़ों को ध्यान से, ये देखिए का ध्यान से, momentum, निफ्टी में तो बैंक निफ्टी में तो उतना ही momentum हुआ है, 500 का call कितना हो पाया, जितना बड़ा premium, देखो 500 का premium बाई किया, तो 666, लगबग 60% मातर बढ़ पाया है, 500 का premium कितना हुआ, 666, 200 बढ़ता, तो 750 होता, तो 50% बढ़ जाता, 17 point, एक्स्ट्रा बढ़ गया है, 60% के असपास premium बढ़ पाया मत, जब आपने value को 300 का बाई किया, तो 80% के असपास increment है, और वही value, जब आप यहाँ पर देखिए, 10 रुपय, 8 रुपय का बाई कर रहे हैं, तो वो कितना हो रहा है, 264, 260, बात clear हो रही है, समझ पा रहे हैं, यही gamma effect होता है, जब किसी strike price में, option seller के लिए, कमाने के लिए, कुछ ना रह जाए, तो वो अपनी positions को काट कर भागते हैं, और यह घटना होती है, expiry को दो बजे के बाद, जब option buyer अपनी position, option seller अपनी positions को काट रहे होते हैं, तो बाजार को up and down, एक flexibility मिलती है, उतार चड़ाओ करने के लिए, उस समय gamma effect काम करता है, कि 2 रुपय का premium गिरने को तो मातरब 0 हो सकता है, 0.05 पर lower circuit लग जाता है, लेकिन बढ़ने के लिए एक खुला आस्मान होता है, potential पूरा का पूरा है, जितना चल पाए, उतना चल सकता है, बात clear हुई, तो option buyer कम करनी है, पूरे हफते नहीं करनी है, अगली expiry में नहीं करनी है, वो तो seller का काम है, हम लोग करते हैं, हैजिंग करते हैं, हम लोग अगली expiry करते हैं, ठीक है, आज अगर आप position देखें, नीचे description में, टेलिग्राम में जाएंगे, आज जो हमारे traders ने position trade किया, वो 31 तारीक का है, 31 तारीक का, 46-300 का call sale किया, उसमें profit book किये, नेक्ट expiry में क्योंगे, premium नहीं बढ़ेगा, आज की expiry अगर sale करते हैं, यह 2-3 रुपए का premium, तो 2 रुपए का premium, 264 हो जाता है, तो जो आपको गुमराह करते हैं, कि option selling में unlimited loss, ऐसा नहीं, आप उसको hedge करेंगे, कभी loss नहीं, और अगर समझदारी से करेंगे, तो कभी भी नहीं, unlimited loss इन लोगों के लिए कहा जाता है, तो seller के डर को trade कीजिए, जो seller बनते हैं, लेकिन होते नहीं है, समझ नहीं पाते हैं, option selling क्या है, 2 रुपए का premium sell की जीए खागा, क्या कम आई ये का से, तो उस समय buying करना होता, हमारी traders इस opportunity को, आज बहुत हमारी traders ने अपनी capital को, 10 गुना, 12 गुना, 15 गुना, 20 गुना कर लिया, कैसे, सिर्फ ये point उनको पता था, कि वैंस डे को buying करनी है, कब monthly expiry, Thursday को होती है, nifty और bank nifty की, weekly expiry, Wednesday को आपको, bank nifty की option buying में, opportunity को ढूनना है, कब 2 बज़े के बाद, फिर nifty में Tuesday को, option buying को ढूनना है, opportunity को call या put, 2 बज़े के बाद, nifty में आपको opportunity को ढूनना है, 2 बज़े के बाद, कब Thursday को, mid cap में ढूनना है, Monday को, और Sansex में ढूनना है Friday को, हर दिन एक expiry है आप हर दिन expiry को trade कर सकते हैं अब एक बात आती है कि अगर जो call buy करते और put buy करते क्या buy किया जाए आज तो upside momentum मिला अगर down मिल जाता तो call 0 हो जाते put jackpot साबित होते तो मैं कहता हूँ जब 2, 2, 3, 3, 5, 5 रुपए के premium रह जाएं तो call और put दोनो equal quantity में buy करके रख लिए जाते हैं equal quantity में, बराबर quantity में, 5 lot इदर और 5 lot इदर, 10 lot इदर और 10 lot इदर, jackpot साबित होता है, ठीक है अब एक बात और यहां पर no down कीजिए, हर expiry को नहीं होगा, लेकिन अब बताइए, 5 रुपए का premium, 2 रुपए का premium 0 हो जाए तो max loss कितना है, 2 रुपया, 5 रुपया एक expiry चला गया, 2 expiry, फिर 55 रुपए चले गया, 10 रुपए हो गया, अगली expiry, फिर 55 रुपए चले गया, 15 रुपए हो गया, 3 expiry loss हो गया, 1 expiry ऐसा मिल गया, अब बताइए, 15 रुपए, 20 रुपए, 25 पॉइंट, 40 पॉइंट गवा कर, जो कि आप रोज loss करते हैं, और उसक पैसा बच जाता है, 5-5 पॉइंट, हर expiry को एक एक लॉट में गवाईए, तो 10 expiry में 50 पॉइंट जाएगा, और एक expiry 10 रुपए की ठीक बाइंग हो गई, तो वो 264 हो जाएंगे, तो 200 पॉइंट निकलाएंगे, बताइए, 11-12 ट्रेड में एक ट्रेड में सही हुआ, तो भी कम से कम 25-30 ट्रेड का पैसा बच जाता है, इतना benefit है इसको करने में, अब आप कैसे कर पाईएगा, मैंने कहा, expiry के दिन क्या करना है, जब बैंक निफ्टी के expiry है, तो 2 बजे के बाद, call और put जहाँ प्रीमियम 5-5 रुपए ट्रेड कर रहे हों, धाई बजे के आसपास call और put strike price के बाई करके बैठ जाने है, 5 रुपए का call, 5 रुपए के put, आपका जैसा risk है, 10 रुपए के call, 10 रुपए के put, बाई करके बैठ सकते हैं, ठीक है, और जिस दिन वो momentum मिलेगा, अब देखें, 5 दिन 5 expiry है, हर expiry आपको jackpot नहीं साबित होगा, 5 में से 1 expiry jackpot साबित हो ग्यारा का विक्स 15-16 के हाई लगाकर 13-85 के आसपाज trade कर रहा है, अगर विक्स positive है तो volatility जदा है, आज expiry session को profits जदा होगे, तो option buying, Tuesday को fin nifty में, Wednesday को bank nifty में, Thursday को nifty में, Friday को sensex में, और Monday को mid cap में, अगर ये आपने decide कर लिया, कि ये मुझे करना है, फिर आप option buying कीजिए, कोई नहीं रोकता आपको, और time क्या है दो बजे के बाद, बात clear हो गई, ये इस तरीके से option buying कीजिए, ये तरीका है option buying करने का, minimum limited risk और maximum reward के लिए जाए, unlimited reward यहाँ पर मिलता है option buyer को, जो बात कही जाती है, buyers के लिए, वो expiry को ठीक साबित होती, जब seller exit होंगे, तब buyers कुछ कमा प expiry को 2 बजे के आसपास, Z बजे के आसपास अपनी positions को square off करने की शुरुआत करते हैं, वो धाई बजे तक अपनी positions को काट पाएंगे, फिर price में एक volatility आएगी, और option buyer profit करेगा, बात clear होगी, अब ध्यान रखिएगा, option buying कब करनी है, expiry को, वो भी कब 2 बजे के बाद, कैसे call or put दोनों को buy करके रख सकते हैं, अगर projection नहीं जानते हैं, एक साथ call put buy करके बैठ जाईए, जो होगा देखा जाए, ठीक है, इस तरीके से, अभी भी कोई doubt रह गया हो, तो नीचे comment section में बता सकते हैं, contact detail दी गई है, description में वहाँ से contact करके, पूछ सकते हैं, और ऐसे ही, आपको बहुत बड़े profits देने वाले, या चोटे-चोटे profits में hedging करके daily profitable होने की अगर संभावना आप रखते हैं, कोशिस करना चाते हैं, और हमारे साथ live market को trade करते हुए सीखना चाते हैं, और daily profitability लना चाते हैं, तो नीचे description में जो contact detail हैं, वहाँ जाकर, आप classes को enroll कर सकते हैं, ठीक शुब रात्री धन्यवाद